Hello everyone, welcome back to my channel. मेरे चैनल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप सबको एक साथ दो दो केक की डिज़ाइन दिखाने जा रही हूँ। मान लीजिए कि बहुत जल्दी जल्दी आपको केक बनाना है, ऑर्डर है और कस्टमर का कोई रिक्वायरमेंट नहीं है कि मुझे मतलब पर्टिकुलर कोई डिज़ाइन नहीं दिया है आपको कि ऐसा ही बनाना है, तो आप अपने हिसाब से बना सकते हैं। तो उस टाइम ये जो डिज़ाइन मैं आप लोगों को दिखाने जा रही हूँ दो दो, तो ये आप ट्राई कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं स्ट्रॉबेरी पहले एक स्ट्रॉबेरी केक बना रही हूँ, तो उसका फीलिंग वगैरह आइसिंग वगैरह करके आ, मैं जो स्ट्रॉबेरी का कलर है केक में वही कलर कॉम्बिनेशन के साथ मैं बनाने जा रही हूँ इस डिज़ाइन को। अगर आप मान लीजिए मैंगो केक बना रहे हैं, पाइनएप्पल बना रहे हैं, उसके ऊपर ये वाला डिज़ाइन ट्राई करना चाहते हैं तो थोड़ा सा येलो कलर के साथ जाए तो थोड़ा अच्छा लगेगा, ठीक है। और अगर आपको चाहिए कि ऐसा ही, तो ऐसा भी ऐसा वाला भी मतलब ट्राई कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए कोल्ड ग्लेज को मैंने येलो कलर रखा था और उसके ऊपर दो बूंद दो तीन बूंद मैंने पिंक कलर का मिक्स किया और उसके बाद स्पैचुला को सीधे सीधे स्वाइप किया और नीचे की तरफ से राउंड से घुमा दिया, तो ऐसा वाला शेड आ जाएगा, ठीक है। राउंड में घुमाएंगे तो राउंड वाला शेड आएगा, तो सीधा सीधा स्वाइप करना है। नेक्स्ट मैं यहाँ पे बनाने जा रही हूँ, वो अभी तक कंप्लीट नहीं हुआ, डिज़ाइन में मैं बाद में दिखाऊंगी। अभी यहाँ पे butterscotch cake रेडी हो रहा है। इसके जितने भी फीलिंग वगैरह आपको ऐड करना है वो आप कर ले और आइसिंग भी कर ले, ठीक है। और आइसिंग की वीडियोस अगर आपको मतलब मान लीजिए बिगिनर्स है आप, तो आइसिंग की वीडियोस देखना है कैसे आइसिंग करते हैं केक को, कैसे लेयरिंग करते हैं, तो मेरे पुराने बहुत सारे वीडियोस है, बहुत सारे, आप एक एक करके देखते रहिए और सीखते रहिए। तो उसके बाद मैंने यहाँ पे थोड़ा सा येलो कलर को मिक्स करके क्रीम को मैंने लगा रही हूँ, तो जो हमारा बटर स्कॉच का कलर है वो आ जाएगा। और इसके बाद यहाँ पे जो कोल्ड ग्लेज है उसमें मैंने थोड़ा सा येलो के साथ थोड़ा सा पिंक सॉरी रेड कलर को मिक्स किया, तो बिल्कुल थोड़ा सा, और उसको फिर इस तरह से मैंने चारों तरफ से कवर कर दिया है। और ये जो डिज़ाइन है ना बहुत ही प्यारा है। मान लीजिए फटाफट आपको केक बनाना हो, कुछ चीज़ें आप पहले से तैयार करके रख ले, जैसे कि मैंने तैयार करके रखा था, अभी दिख, दिखेगा आपको कि किस तरह से काम करना होता है जब बहुत सारे केक के काम करना है। अगर आपको शॉप का काम करना है, जैसे मेरा शॉप है, शॉप के लिए बनाना होता है हर रोज़, तो बहुत सारे केक होते हैं, फर्स्ट फर्स्ट हमें काम करना होता है, तो मैं अकेली ही संभालती हूँ, मतलब मुझे काम करना पड़ता है फास्ट। तो ये ऐसा जो नोज़ल है मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया ये वाला नोज़ल, तो इस नोज़ल को आप यूज़ करके इस तरह से सिंपली बना दे। बहुत सारे बनाए होंगे आप डिज़ाइन। और ये जो जो हमारा चिक्की है, जो नट का जो आता है, गुड़ और नट का, उसको आप इस तरह से क्रश करके डाल दें। और अभी क्या करेंगे, ये फाउंटेन का फ्लावर मैंने पहले से ही बना के रखा था, इस तरह से आप बना के स्टोर कर लें कुछ कुछ, और एक दो तीन ही हमें यूज़ करना होता है। फाउंटेन बहुत कॉस्टली आता है, अगर आपको नहीं यूज़ करना है तो दूसरा कुछ डेकोरेशन का सामान यूज़ कर सकते हैं, लेकिन फॉन्डेंट इतना समय ज़्यादा खर्च नहीं होता। देखिए कितना प्यारा सा डिज़ाइन हमारा तैयार हो चुका है। तो यहाँ पे जो हमारा स्ट्रॉबेरी केक का डिज़ाइन बाकी रह गया था उसको हम कंप्लीट करते हैं। तो सेम नोज़ल का यूज़ करूँगी और क्रीम जो था वही मैंने नीचे की तरफ से डिज़ाइन कर दिया। और ये देखिए ऊपर मैं जब बना रही हूँ, ये ना हाथों का घुमाने का स्टाइल होता है। आप थोड़ा सा वीडियो को बैक करके जाके देखिए कि बटर स्कॉच में मैंने कैसा बनाया था और इसमें मैंने कैसे हाथ को घुमाया, तो ये देखिए ऐसा हो गया डिज़ाइन। तो दोनों में डिफरेंस है।